जी तो लास्ट वीडियो में हमने बात की थी वायरल और बैक्टीरियल रिनोसाइनोसाइटिस की बात की, जनरली उनकी बात की थी, कैसे उनको ट्रीट करना है, क्या उनका पैथोफिजियोलॉजी हो सकती है। अब हमने वन बाय वन हर साइनस में देखना है कि एक्यूट इन्फ्लेमेशन किस तरह से होती है। जो इनमें सबसे जो इंपॉर्टेंट है वो एक्यूट मैक्सिलरी साइनोसाइटिस है। इसका पेपर में एक दफ़ा क्वेश्चन इस तरह से भी आया था कि हमें इसके क्लिनिकल फीचर्स भी बताएं, इसका इसकी मैनेजमेंट भी बताएं, इसके कॉम्प्लिकेशंस भी बताएं। तो हमने इसको कम्प्लीटली स्टडी करना है और इनमें से मेजर चीज़ें वही हैं जो पहले मैं आपको लास्ट वीडियो में बता चुकी हूँ। एटियोलॉजी की अगर बात करें तो वही एटियोलॉजी है कि वायरल राइनाइटिस होता है मोस्ट कॉमनली, जो कि म्यूकोजा को इन्वॉल्व करता है। उसके बाद सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है। स्विमिंग इसका मोस्ट कॉमन कॉज है क्योंकि स्विमिंग से इन्फेक्टेड वाटर नोज में जाता है। डेंटल इन्फेक्शन में मैक्सिलरी साइनोसाइटिस करा सकते हैं और अगर ट्रोमा हो जाए मैक्सिला को, साइनस को, तो उसकी वजह से भी मैक्सिलरी साइनोसाइटिस हो सकता है। तो इसके चार एटियोलॉजी में चीज़ें आ जाती हैं। क्लिनिकल फीचर्स की अगर बात करें, क्लिनिकल फीचर्स जो जनरली हमने साइनोसाइटिस के लिए पढ़े थे ना, जनरली हमने कौन से क्लिनिकल फीचर्स पढ़े थे? हमने पढ़ा था नेजल ऑब्स्ट्रक्शन होगी, नेजल डिस्चार्ज होगा इंटीरियरली भी पोस्टीरियरली भी, फेशियल पेन होगी जो मेनली साइनस वाले रीजन में होती है, यानी अगर हम मैक्सिलरी साइनोसाइटिस पढ़े तो फेशियल पेन चीक पे होगी, ठीक है। उसके बाद जो है वो इसमें टेंडरनेस भी होती है, हेडेक भी होता है, कुछ जनरल सिम्टम भी होते हैं। तो वही वाली चीज़ें यहाँ पर इनको रीड कर लेते हैं। क्लिनिकल फीचर सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशनल सिम्टम है। कॉन्स्टिट्यूशनल यानी कि जो फीवर है, बॉडी एक है, मलेज है। उसके बाद हेडेक होगा, हेडेक फोरहेड तक ही कन्फाइन रहता है और इसको ये भी कर सकते हैं कि मैंने कहा था कि साइनस के ऊपर पेन होती है ना, तो ये भी हो सकती है जब उसको फ्रंटल फोरहेड में हेडेक हो तो मतलब वो ये भी कंसिडर कर सकता है कि मुझे फ्रंटल साइनोसाइटिस हो गया है। उसके बाद जो पेन होती है वो सिचुएटेड होती है over the upper jaw but may be refer to gums और टीथ। ये गम्स और टीथ तक रेफर हो सकती है लेकिन ज़्यादातर ये अपर जा पर ही रहती है। और ये चीज़ें भी बताई थी कि पेन एग्रेवेट कब करती है, जब स्ट्रेनिंग हो, कफिंग हो या बेंडिंग फॉरवर्ड हो, लीनिंग फॉरवर्ड हो। टेंडरनेस जो है वो एक साइन है, ये सिम्टम नहीं होती। सिम्टम्स यही थे कि कॉन्स्टिट्यूशनल सिम्टम होंगे, हेडेक होगी, पेन होगी अपर जा पर, नेजल ऑब्स्ट्रक्शन होगा, नेजल डिस्चार्ज होगा इंटीरियर और पोस्टीरियर। ये जो टेंडरनेस है ये आपको एग्जामिनेशन पे मिलेगी। एग्जामिनेशन में अब आप क्या करते हो, आपको सबसे पहले एग्जामिनेशन का पॉइंट मेंशन करना है टेंडरनेस। टेंडरनेस होगी over the anterior wall of antrum, ठीक है, यानी चीक पे टेंडरनेस होगी, over the anterior wall of antrum पे टेंडरनेस होगी। उसके बाद आप इसके क्या करोगे, नोज एग्जामिनेशन करोगे। नेजल एग्जामिनेशन में इंटीरियर राइनोस्कोपी करोगे और एंडोस्कोपी करोगे, पोस्टीरियर राइनोस्कोपी करोगे। एंटीरियर राइनोस्कोपी पे आपको क्या मिलेगा, आपको जो है वो नेजल म्यूकोजा कंजेस्टेड मिलेगा, जैसे वो यहाँ पर बता रहा है कि जो नेजल म्यूकोजा है वो कंजेस्टेड हो जाता है। और जब आप इंटीरियर राइनोस्कोपी के साथ एंडोस्कोपी करते हो ना, तो जो मेन चीज़ आपको ये मिलती है कि आपको मिडल मिएटस में पस मिलती है। इसका क्या मतलब है कि जो मिडल मिएटस में ओपनिंग्स है ना साइनसिस की, उनमें से कोई साइनस इन्वॉल्व हुआ है और मोस्ट कॉमनली मैक्सिलरी साइनस ही होता है। साथ आपको टेंडरनेस भी मिल रही है मैक्सिलरी साइनस पे, तो फिर आपका डायग्नोसिस बन जाता है मैक्सिलरी साइनोसाइटिस का। तो एग्जामिनेशन में ये जरूर मेंशन करना है कि आप इंटीरियर राइनोस्कोपी करोगे, नेजल एंडोस्कोपी करोगे, जिससे आपको क्या मिलेगा, मिडल मिएटस में पस मिलेगा। इसके अलावा नेजल म्यूकोजा भी कंजेस्टेड होगा। और फिर आप पोस्टीरियर राइनोस्कोपी करोगे, पोस्टीरियर राइनोस्कोपी से आपको पोस्टीरियरली नेजल डिस्चार्ज मिलेगा, यानी नेजोफेरेंक्स में आपको प्यूरुलेंट डिस्चार्ज मिलेगा। ये इसका एग्जामिनेशन हो गया। अगर इन्वेस्टिगेशंस की बात करें तो पहले ट्रांस इल्यूमिनेशन टेस्ट किया जाता था, अब ये नहीं किया जाता, अब ये ऑब्सोलीट है। ये मैक्सिलरी और फ्रंटल दोनों साइनसेस के लिए पहले ट्रांस इल्यूमिनेशन टेस्ट किया जाता था। इसके अलावा एक्सरेज आजकल किए जाते हैं वाटर्स व्यू में, जिससे हमें साइनस नजर आ जाते हैं, हमें पता चल जाता है कि उसमें कितनी ओपेसिटी है, फ्लूइड लेवल क्या है। तो वाटर्स व्यू जो है वो इसकी इन्वेस्टिगेशन है।
सीटी स्कैन प्रेफर किया जाता है अगर आपके पास जो है आपको ऑपरेशन की तरफ जाना हो या रिकरेंस हो, फिर हम सीटी स्कैन करा लेते हैं, ठीक है। सीटी स्कैन वैसे आप समझ लें कि इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस ही होती है साइनसिस के लिए। तो सीटी स्कैन है, वाटर्स व्यू है, जो कि आजकल इन्वेस्टिगेशन यूज हो रही हैं। ट्रांस इल्यूमिनेशन टेस्ट पहले होता था, अब नहीं होता। इसके अलावा एक इन्वेस्टिगेशन आपने और यहाँ पर ऐड कर लेनी है, culture and sensitivity. Culture and sensitivity भी करवाई जाती है कि जो नेजल डिस्चार्ज होता है ना उसको कल्चर सेंसिटिव कल्चर उसका करवाया जाता है ताकि पता चल सके कि बेसिकली कौन सा ऑर्गेनिज्म इन्वॉल्व है और कौन सा जो है वो हमने एंटीबायोटिक्स यूज़ करनी है। ट्रीटमेंट इसका देख लेते हैं, एक मेडिकल ट्रीटमेंट है, फिर सर्जिकल ट्रीटमेंट है। मेडिकल ट्रीटमेंट की बात करें तो एंटी माइक्रोबियल ड्रग्स आ जाती हैं जिनमें एम्पीसिलिन, अमोक्सिसिलिन क्वाइट इफेक्टिव है, इन्हीं को यूज़ किया जाता है क्योंकि ये ब्रॉड रेंज कवर कर, कर लेती हैं ऑर्गेनिजम्स की। उसके बाद आपने नेजल डिकंजेस्टेंट ड्रॉप्स यूज़ करने हैं, लेकिन इनको ज़्यादा दिन तक यूज़ नहीं करना होता। फिर हमने ओरल डिकंजेस्टेंट ड्रॉप्स पे आ जाना है, स्टीम इनहेलेशन करनी है, एनाल्जेसिक्स या हॉट फोमेंटेशन है। ये मैक्सिलरी का मेडिकल ट्रीटमेंट हो गया। सर्जरी की बात करें तो एंट्रल लिवाज जो है ये किया जाता है। इसमें क्या करते हैं कि एक्यूट मैक्सिलरी साइनसिस जो है ना उसको अगर मैक्सिलरी साइनोसाइटिस है उसको आप मेडिसिन दे रहे हो लेकिन वो ठीक नहीं हो रहा, फिर आपको लवाज करना पड़ सकता है। लेकिन ये है कि आजकल ये नहीं यूज़ किया जाता, आजकल एक ही सर्जिकल ट्रीटमेंट यूज़ किया जाता है, that is functional endoscopic sinus surgery. किसी भी साइनस का साइनोसाइटिस हो गया, किसी भी साइनस की इन्फ्लेमेशन होगी, हम फंक्शनल एंडोस्कोपिक साइनस सर्जरी ही करते हैं। ये ऑब्सोलीट अब हो चुका है एंट्रल लवाज, लेकिन आप इसको भी मेंशन कर सकते हो। पहले इसको मेंशन कर दो, उसके बाद आप ये मेंशन कर दो कि आजकल जो सर्जरी है ना हमारे पास वो फंक्शनल एंडोस्कोपिक साइनस सर्जरी है। अब नेक्स्ट आ जाती है इसकी कॉम्प्लिकेशन। हमने मैक्सिलरी साइनोसाइटिस की एग्जामिनेशन भी देख लिया, उसके सिम्टम्स भी देख लिए, उसका सारा मैनेजमेंट भी देख लिया। अब उसकी कॉम्प्लिकेशन क्या हो सकती है? सबसे पहले तो ये हो सकता है कि जो एक्यूट मैक्सिलरी साइनोसाइटिस है ना वो सब एक्यूट में या क्रोनिक में बदल जाए। मतलब एक्यूट था, चार हफ्ते तक था, हम उसको ट्रीट कर रहे थे लेकिन वो नहीं ठीक हुआ, तो फिर ये हो सकता है सब एक्यूट हो जाए और इवन क्रोनिक भी बन सकता है। क्रोनिक कब होता है? जब ट्वेल्व वीक से ज़्यादातर सिम्टम्स रहे। फ्रंटल साइनोसाइटिस भी हो सकता है कि आपको पता है कि जो आपका मिडल मीटस है नोज का, उसमें सारे साइनस, ज़्यादातर साइनस उसमें ओपन हो रहे होते हैं। तो अब मिडल मीटस में पस जमा हो रही थी, वो पस मैक्सिलरी साइनोसाइटिस की वजह से जमा हो रही थी, लेकिन वो आहिस्ता आहिस्ता फ्रंटल साइनस का जो ओस्टियम है उसको भी ब्लॉक कर सकती है। तो जब फ्रंटल साइनस की ओपनिंग ओस्टियम ब्लॉक हो जाएगा तो फ्रंटल साइनोसाइटिस भी साथ ही हो सकता है, तो ये भी एक कॉम्प्लिकेशन होगी। उसके बाद ओस्टाइटिस या ओस्टियोमाइलाइटिस हो सकता है मैक्सिला का, क्योंकि मैक्सिला के अंदर साइनस उसमें इतना ज़्यादा पस डिस्चार्ज जमा हो रहा है, इतना ज़्यादा सिक्रीशन जमा हो रही है, तो वो मैक्सिला को भी इफेक्ट कर सकते हैं ना, बोन को भी, जिसकी वजह से ओस्टाइटिस हो सकता है, ये भी कॉम्प्लिकेशन है। और लास्ट वन ये है कि ऑर्बिटल सेलुलाइटिस या ऑर्बिटल एब्सेस भी बन सकती है, यानी जो इन्फेक्शन है वो स्प्रेड करके ऑर्बिट तक जा सकता है। अब ऑर्बिट तक कैसे जाएगा? मैक्सिलरी साइनस से चला जाएगा, क्योंकि मैक्सिलरी साइनस की रूफ जो है वो ऑर्बिट का फ्लोर ही बना रहा होता है, तो ऑर्बिटल सेलुलाइटिस भी हो सकता है। या ये भी हो सकता है कि ऑर्बिट तक इन्फेक्शन किस तरह से जाए, एथमोइड साइनस से गुजर कर जाए, तो ये भी आपने याद रखना है। तो ऑर्बिटल सेलुलाइटिस, ओस्टाइटिस यानी मैक्सिला बोन का, फ्रंटल साइनोसाइटिस और क्रोनिक की तरफ इसका प्रोग्रेस हो जाना, ये सारी इसकी कॉम्प्लिकेशन है। एक्यूट फ्रंटल साइनोसाइटिस, आगे जितने भी साइनोसाइटिस उनको सिर्फ रीड ही करना है। जो सबसे इंपॉर्टेंट था वो मैक्सिलरी साइनोसाइटिस था। फ्रंटल साइनोसाइटिस की भी एटियोलॉजी तकरीबन वही है कि वायरल इन्फेक्शन हुआ, उसके बाद सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ, या कोई इन्फेक्टेड वाटर था जो कि स्विमिंग में मोस्ट कॉमनली होता है, या कोई ट्रोमा था एक्सटर्नल, कोई फ्रैक्चर वगैरह हो गया था, या लास्ट में आपने ये भी मेंशन कर देना है, जैसे हमने अभी देखा कि अगर किसी को पहले मैक्सिलरी साइनोसाइटिस हुआ था लेकिन उसके बाद उसको as a complication frontal sinusitis हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जो मिडल मीटस था ना उसमें एडीमा चल रहा था, उसमें पस जमा हो रही थी, तो उसने आहिस्ता आहिस्ता क्या कर दिया, उसने इनकी ओपनिंग्स को भी बंद करवा दिया। इसीलिए मैक्सिलरी साइनोसाइटिस के बाद एथमोइडल साइनोसाइटिस भी हो जाता है, मैक्सिलरी साइनोसाइटिस के बाद फ्रंटल साइनोसाइटिस भी हो सकता है। क्लिनिकल फीचर्स इसके तकरीबन वही वाले हैं कि हेडेक होगा, टेंडरनेस होगी, लेकिन इसमें एक चीज़ है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, वह ऑफिस हेडेक। ऑफिस हेडेक का क्या मतलब होता है कि जो दर्द होता है ना, अब हमारे पास हेडेक होगा इसमें क्योंकि फ्रंटल साइनस है तो उसी रीजन में पेन होगी ना, ओवर the sinus pen होती है, टेंडरनेस होती है। तो जब ये सुबह सो के उठते हैं नौ दस ग्यारह बजे तक पेन ना इंक्रीज होती रहती है, मिड डे पे आके पेन अपनी पीक पे पहुंच जाती है, बहुत ज़्यादा दर्द है, फिर आहिस्ता आहिस्ता जब शाम होती है तो ये ठीक होना शुरू हो जाती है। तो ऑफिस टाइमिंग में सबसे ज़्यादा दर्द होती है, इसीलिए इसको ऑफिस हेडेक कहते हैं। अब ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है जब वो सुबह सो के उठते हैं ना तो उसकी जितनी भी सिक्रीशंस वगैरह होती हैं वो अंदर जमा हुई होती है साइनस में, तो वो पेन कॉज करती हैं। उसके बाद सारा दिन आहिस्ता आहिस्ता डिस्चार्ज होता रहता है तो वो सिक्रीशन कम होती रहती है और फिर शाम तक वो साफ हो जाता है तो सिक्रीशन, सिक्रीशन खत्म हो जाती है, तो उस वजह से आहिस्ता आहिस्ता दर्द भी ठीक हो जाता है। तो इसको ऑफिस हेडेक कहते हैं। इसके अलावा टेंडरनेस तो होगा ही, जैसे हमने पहले मैक्सिलरी में भी देखा, वहां पर टेंडरनेस जो था वो चीक पर था, जा पर था। यहाँ पर टेंडरनेस कहाँ पर आपको मिलेगा? आपको फ्रंटल साइनस के फ्लोर पे मिलेगा, just above the medial canthus, ठीक है, यहाँ पर टेंडरनेस होगा। अपर आईलिड का एडीमा, अब फ्रंटल साइनोसाइटिस जो है वो अपर आईलिड का एडीमा भी कॉज कर सकते हैं, नेजल डिस्चार्ज तो सब में हो गई, ठीक है। तो ये इसके आसान से सिम्टम एग्जामिनेशन, इसमें भी वही है कि हम इंटीरियर राइनोस्कोपी करेंगे, पोस्टीरियर राइनोस्कोपी करेंगे, एंडोस्कोपी करेंगे, जिससे हमें मिडल मीटस में पस मिलेगी, डिस्चार्ज मिलेगा, कंजेस्टेड नेजल म्यूकोजा मिलेगा, इंटीरियर और पोस्टीरियर नेजल डिस्चार्ज मिलेंगे। तो वही वाला इसका एग्जामिनेशन है, सेम इन्वेस्टिगेशन वही है, एक्सरे करेंगे, वाटर्स व्यू जिससे हमें ओपेसिटी मिलेगी, फ्लूइड लेवल मिलेगा, सीटी स्कैन जो है वो प्रेफर्ड इन्वेस्टिगेशन है, और उसके अलावा कल्चर एंड सेंसिटिविटी। अगर ट्रीटमेंट की बात करें तो मेडिकल ट्रीटमेंट ही पहले देना होता है, और मेडिकल ट्रीटमेंट सेम वही है जो मैक्सिलरी साइनोसाइटिस के लिए था। तो मेडिकल ट्रीटमेंट क्या था, हमने एंटीबायोटिक्स देने थे जो कि ब्रॉड रेंज कवर कर रहे थे, एंटीमाइक्रोबियल देने थे ना, एजेंट एंटीबायोटिक्स देनी थी। उसके अलावा हमने डीकंजेस्टेंट देने थे, एनाल्जेसिक्स देने थे, उसके अलावा जो था वो स्टीरोइड स्प्रे आप यूज कर सकते हो, ठीक है, एंटी माइक्रोबियल ड्रग्स थे, उसके अलावा स्टीम इनहेलेशन थी। तो ये सारी जो मैक्सिलरी साइनोसाइटिस वाली मेन मेन चीजें हैं ना वही आपने लिखनी है फ्रंटल साइनोसाइटिस की ट्रीटमेंट में भी। एक इसमें वो चीज़ बता रहा है, वो कह रहा है कि आप जो है ना वो ये कर सकते हो कि प्लेजेट ऑफ कॉटन लो, उसको वैसोकॉन्स्ट्रिक्टर में सोक करो और उसको ना अपने मिडल मीटस में रखो, नोज में ले जाकर रख दो। उससे क्या होगा कि जो ओस्टिया है, जो वहाँ पर ओपनिंग्स है, उनका एडिमा आहिस्ता आहिस्ता कम होगा, तो साइनस का ड्रेनेज होगा और फिर साइनस की वेंटिलेशन होगी, ठीक है। तो ये भी एक चीज़ आप ऐड कर सकते हो इसको ट्रीट करने के लिए। उसके बाद अगर मेडिकल ट्रीटमेंट से रिस्पॉन्स ना आए, कोई रिकवरी ना हो, तो हमें सर्जरी करनी पड़ सकती है। सर्जरी जो है वो आजकल फंक्शनल एंडोस्कोपी साइनस सर्जरी ही की जाती है, वही प्रेफर्ड है। पहले बहुत सारी की जाती थी, जिनमें से एक ट्रेफिनेशन भी है। ट्रेफिनेशन भी आप मेंशन कर सकते हो, लेकिन नीचे आपने मेंशन कर देना है कि फंक्शनल एंडोस्कोपी साइनस सर्जरी। इसकी कॉम्प्लिकेशन क्या है? ऑर्बिटल सेलुलाइटिस, क्योंकि ये ऑर्बिट का एडिमा भी करा रहा था तो ये इजीली ऑर्बिट तक स्प्रेड कर सकता है, तो ऑर्बिटल सेलुलाइटिस करा सकता है।
जिस तरह से मैक्सिलरी साइनोसाइटिस जो था वो मैक्सिला बोन का ओस्टाइटिस ओस्टियोमाइलाइटिस करा रहा था तो फ्रंटल साइनोसाइटिस फ्रंटल बोन का ऑस्टियोमाइलाइटिस करा सकता है। अब फ्रंटल साइनोसाइटिस ब्रेन के इतना पास है तो ये मेनिंजाइटिस एक्स्ट्राड्यूलर एब्सिस या फ्रंटल लोब एब्सिस भी बनवा सकता है। और लास्ट में ये क्रोनिक की तरफ़ प्रोग्रेस कर सकते हैं। तो कॉम्प्लिकेशन तकरीबन वही है मैक्सिलरी वाली ही, बस ये है कि इसमें मेनिंजाइटिस और एक्स्ट्राड्यूलर एब्सिस वगैरह आपने ऐड कर देने। एथमोइड साइनोसाइटिस की बात करें तो एक चीज़ आपने हमेशा याद रखनी है, आपको एमसीक्यू पेपर में आ जाएगा कि बच्चों में सबसे कॉमन साइनोसाइटिस कौन सा है तो वो एथमोइड है। एथमोइड साइनस सबसे ज़्यादा बच्चों में इन्फेक्टेड होते हैं इन्फेंट्स में इन्फेक्टेड होते हैं। अच्छा और एथमोइड साइनस जो है ना यूजुअली ये हमेशा सेकेंडरी ही होता है, यानी पहले किसी को मैक्सिलरी साइनोसाइटिस हुआ हुआ था, उसके बाद उसको एथमोइड साइनोसाइटिस हो गया, या फ्रंटल साइनोसाइटिस हुआ था, उसके बाद एथमोइड हो गया। तो ये नहीं होता कि एथमोइड डायरेक्टली हो जाए आफ्टर the other sinuses की इन्वॉल्वमेंट के बाद ही होता है ज़्यादातर। अच्छा उसके बाद क्लिनिकल फीचर्स की बात करें तो वही बार बार रिवाइज हो रहे हैं कि पेन होगी, उस एरिया में पेन होगी जिस एरिया में साइनस मौजूद है, इसके अलावा नेजल डिस्चार्ज होगा इंटीरियर भी पोस्टीरियर भी। अब एक चीज़ है कि इसमें भी एडिमा ऑफ़ लिड हो सकता है एथमोइड वाले में, क्योंकि ये भी इसी रीजन में होता है ना नोज़ वाले इस रीजन में एथमोइड पड़े होते हैं तो ये भी एडिमा ऑफ़ लिड करा सकते हैं। ट्रीटमेंट की अगर बात करें तो ट्रीटमेंट भी सेम वही चलते आ रहे हैं मेडिकल सर्जिकल कॉम्प्लिकेशंस भी वही ऑर्बिटल सेलुलाइटिस करा सकती है, जो एथमोइडल है वो कैवर्नस साइनस थ्रोम्बोसिस भी करा सकते हैं और बाकी एक्स्ट्राड्यूरल एब्सेस मेनिंजाइटिस वगैरह। स्फिनोइड साइनस साइनोसाइटिस की बात करें तो स्फिनोइड साइनस का भी आइसोलेटेड इन्वॉल्वमेंट बहुत कम होती है कि किसी को सिर्फ़ स्फिनोइड साइनोसाइटिस हुआ ऐसा नहीं होता। यूजुअली ये किसी दूसरे साइनस के इन्वॉल्व होने के बाद ही स्फिनोइड साइनोसाइटिस होता है और क्लिनिकल फीचर भी सेम वही है, इसमें भी पेन होगी पोस्ट नेजल डिस्चार्ज होगा एक्सरेज कराएँगे सीटी स्कैन कराएँगे ट्रीटमेंट भी सेम है। तो यहाँ पर एक्यूट खत्म हो जाता है, जो आपको मेन पता होना चाहिए ना, वो मैक्सिलरी साइनोसाइटिस का पता होना चाहिए। मेरे साथ रिवाइज करेंगे आप मेन मेन चीज़ों को, फिर हम क्रोनिक की तरफ़ जाएँगे। सबसे पहले आपको एटियोलॉजी पता होनी चाहिए। एटियोलॉजी मैंने कितनी दफ़ा बताई है एक्यूट की कि सबसे कॉमन जो रूट ऑफ़ इन्फेक्शन है वो नोज़ है और उसमें भी इन्फेक्टेड वाटर सबसे कॉमन कॉज है। इसके अलावा अगर कोई फ्रैक्चर हो जाए बोन का, अगर कोई डेंटल इन्फेक्शन हो जाए, अगर कोई वायरल इन्फेक्शन था उसके बाद सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो तो ये सारी इसकी एटियोलॉजी है। उसके बाद बात कर लेते हैं हिस्ट्री की सिम्टम्स की। तो सिम्टम्स में आपको सबसे पहले पेन की हिस्ट्री मिलती है। पेन जो है वो उसी रीजन में होती है जिस रीजन में साइनस मौजूद है, ठीक है। उसके बाद ये पेन एग्रावेट होती है कफिंग से, स्ट्रेनिंग से, लीनिंग फॉरवर्ड से, ये भी हिस्ट्री में मिल सकते हैं। नेजल ऑब्स्ट्रक्शन की हिस्ट्री मिलती है, एनोस्मिया की हिस्ट्री मिलती है, नेजल डिस्चार्ज एंटीरियर भी होता है, पोस्टीरियर भी होता है। ये सारी हिस्ट्री में पॉइंट्स आ जाते हैं। उसके बाद general history fever, body ache की, हेडेक की मिल सकती है। अब आप एग्जामिनेशन की तरफ आ जाओ। एग्जामिनेशन में आपने इंटीरियर राइनोस्कोपी करना होता है, एंडोस्कोपी करना है। इंटीरियर राइनोस्कोपी, एंडोस्कोपी पे आपको नेजल म्यूकोसा कंजेस्टेड मिलेगा। जो ओस्टिया है यूजुअली मिडल मीएटस में पस जो है वो कॉमुलेट हुई होगी, पस का वहाँ पे पस मौजूद होगी, ठीक है। उसके अलावा आपको डिस्चार्ज मिलेगा एग्जामिनेशन पे। पोस्टीरियर राइनोस्कोपी करोगे तो आपको पोस्टीरियर नेजल डिस्चार्ज मिलेगा। एग्जामिनेशन के बाद इन्वेस्टिगेशन की बात कर लेते हैं। इन्वेस्टिगेशन जो हैं वो एक्सरेज कराए जाते हैं, कल्चर एंड सेंसिटिविटी होती है, सीटी स्कैन जो है वो प्रेफर्ड इन्वेस्टिगेशन है और मैंडेटरी प्री ऑपरेटिव इन्वेस्टिगेशन भी सीटी स्कैन है। ट्रीटमेंट की बात करें तो ट्रीटमेंट पहले मेडिकल ट्रीटमेंट देना होता है। मेडिकल ट्रीटमेंट में एंटी माइक्रोबियल एजेंट्स देते हैं, नेजल डीकंजेस्टेंट देते हैं।
इसके अलावा स्प्रेज यूज़ कर सकते हैं, स्टेरॉइड स्प्रेज, एनाल्जेसिक्स दिए जाते हैं, म्यूकोलिटिक एजेंट वगैरह, ये सारी चीज़ें मेडिकल ट्रीटमेंट में आ जाती हैं। अगर कोई मेडिकल ट्रीटमेंट को रिस्पॉन्ड ना करे, रिकवरी ना हो, तो ये भी हो सकता है कि वो क्रोनिक की तरफ चला जाए। इसलिए इस चीज़ को प्रिवेंट करने के लिए हमें फिर सर्जरी करनी पड़ती है। और सर्जरी जो है वो बहुत सारी हैं जो पहले यूज़ की जाती थी, लवॉज यूज़ किए जाते थे और भी बहुत सारी हैं, लेकिन आजकल जो एक ही सर्जरी है जो प्रेफर है वो है फंक्शनल एंडोस्कोपिक साइनस सर्जरी, ठीक है, फेस उसको कहते हैं। तो ये आपने सर्जरी मेंशन कर देनी है। यहाँ पर सिर्फ इतना सा आपका होता है जो कि मैनेजमेंट होती है साइनोसाइटिस की। कुछ इसकी कॉम्प्लिकेशंस होती हैं जो कि इस तरह से याद रखनी है कि सबसे पहले तो कॉम्प्लिकेशन जिस साइनस की इन्वॉल्वमेंट है ना उसकी अपनी बोन की ओस्टाइटिस हो सकता है, ओस्टियोमाइलाइटिस हो सकता है। उसके अलावा ये कॉम्प्लिकेशन मेंशन कर देनी है कि अभी तो ये एक्यूट साइनोसाइटिस है लेकिन बाद में ये प्रोग्रेस करके क्रोनिक हो सकता है। उसके अलावा अगर फ्रंटल है और एथमोइडल साइनोसाइटिस है तो साथ आपने मेंशन कर देना कि एक्स्ट्रा ड्यूरल एब्सेस करा सकता है, मेनिंजाइटिस करा सकता है, ठीक है। तो ये सारी हो गया आपका एक्यूट खत्म। अब हम नेक्स्ट वीडियो से क्रोनिक रिनोसाइनोसाइटिस की बात करते हैं।